नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। देखिएगा, एक मेल हथेली है, सुंदर हथेली हमारे पास है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपकी हथेली के जो मणिबंध है उसमें दो सुंदर सी रेखाएँ दिखाई दे रही हैं जो परिपक्वता की ओर आती हुई दिख रही हैं। मानी विशेषकर जो है अपनी अस्थायित्व की ओर ये आती हुई दिखाई दे रही है। इसका मतलब है आप अपनी जीवन में स्वयं के पराक्रम से और स्वयं की मेहनत के बल पे श्रेष्ठ सफलता को अर्जित करेंगे। और इनका अर्थ ये भी होता है कि ऐसे व्यक्ति का जो प्रारंभिक दौर रहता है वो कहीं ना कहीं संघर्षों से भरा रहता है और उसी संघर्ष के बदौलत ऐसा व्यक्ति हर सुख को पाता है अपने जीवन में, हर सुख और ऐश्वर्य का भोग करता है। मानी उसका संघर्ष उसको बहुत कुछ सिखा लेता है, बहुत कुछ दे जाता है और व्यक्ति को तपा के इतना मजबूत करता है कि आने वाले समय में व्यक्ति कठिनाइयों को दरकिनार करके, विपरीत परिस्थितियों को दरकिनार करके जीवन काल में श्रेष्ठ सफलता को अर्जित करता है और हर सुख को भोगता है, हर ऐश्वर्य का भोग करता है। हथेली में ये रेखाएँ केतु क्षेत्र पे हैं, अत्यंत सुंदर फल देती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे दूसरी चीज देखें तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं जो है त्रिभुज का आकार भी पूर्ण रूप लेता हुआ दिखाई दे रहा है। ये जीवन काल के ओल्ड एज में व्यक्ति के अपने ही इन्वेस्ट किए हुए पैसों से अचानक बहुत बड़ा धन लाभ दिलाता है, जिसके कारण जो व्यक्ति की ओल्ड एज होती है, जो बुढ़ापे का समय होता है, उसमें धन की कमी नहीं रहती है। और इसी चीज को यहाँ पे बता रहे हैं आपका ये वाला क्षेत्र कि आपका जो बुढ़ापा काल रहेगा वो अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था का रहेगा। कहीं ना कहीं बुढ़ापे काल जो है बहुत सुख देने वाला, सुकून देने वाला रहेगा। तो इसके बारे में आपने चिंता नहीं करनी है। और ये शायद आपका सवाल भी था कि ओल्ड एज कैसे रहेगी, बहुत सुंदर रहने वाली है। संघर्ष बहुत पीछे छूट जाएगा, विपरीत परिस्थितियाँ बहुत पीछे छूट जाएँगे और स्वास्थ्य के मामले में भी अबल रहेंगे। व्यक्तित्व भी आकर्षण वाला व्यक्तित्व होगा, धार्मिक व्यक्तित्व होगा। ये आपकी हथेली दिखाई दे रही है।
एक बहुत सुंदर चीज आपकी हथेली में है, बहुत कम लोगों की हथेली में ऐसा रहता है, ऐसी विशेष रेखाएं। ये आपका अंगूठा है, ठीक है ना। ये इसका पहला पौरवा होता है, ये सेकंड पौरवा होता है, ध्यान रखिएगा। ये पहला पौरवा होता है, ये सेकंड पौरवा होता है, और दोनों की अपनी अपनी खासियत होती है और अपने अनुरूप ये फल देते हैं जीवन काल में। आपका पहला पौरवा देखें, इसमें इस प्रकार की आड़ी रेखाएं स्पष्ट दिखाई दे रही हैं, लेकिन इसको ध्यान से देखिए कोई रेखाएं नहीं काट रही हैं, इसको स्पष्ट रूप में दिखाई दे रही हैं और ये विशेष रेखाएं होती हैं और बहुत कम हथेली के अंगूठे में स्पष्ट रूप से दिखती हैं। और ये प्रथम पर्व पे हो तो जातक कार्यकुशल होता है। ये निशानी है कि आप कार्यकुशल हैं और साहस भी आपके अंदर बहुत बड़ा है, साहसी भी हैं। और जब व्यक्ति कार्यकुशल होगा, साहसी होगा, तो अपने पराक्रम से, अपने परिश्रम से श्रेष्ठ सफलता अर्जित करेगा ही करेगा। ये आपकी हथेली का पर्व है, आपके बारे में ये बताता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। बहुत सुंदर, बहुत ही अच्छा। अब दोनों हथेलियों के पर्व देखें, यहाँ पे भी देखें आप दूसरे पर्व पे इस प्रकार की रेखाएं आ रही हैं और यहाँ पे भी है। तो ये कहीं ना कहीं एक, दो, तीन और चौथा, चार पर्व बना रहे हैं। ये बता रहा है कि देखिएगा जीवन काल के कहीं ना कहीं बयालीसवें वर्ष से निश्चित रूप से अचानक तरक्की के योग आपके बन रहे हैं। ये जीवन में अचानक तरक्की को दिखा रहे हैं। यहाँ पे भी देखेंगे तो यहाँ पे आपकी दो रेखाएं, शांति से देखें, जरा ध्यान से देखें, इस प्रकार से जो है दो रेखाएं जाती हुई दिखाई दे रही हैं इस प्रकार से। मानी जो करियर और धन की रेखाएं हैं वो स्पष्ट तरीके से दो दिखाई दे रही है ऊपर की ओर बढ़ती हुई, और ये भी स्पष्ट अवस्था में आती हुई दिखाई दे रही है। ये जीवन में बयालीसवें वर्ष के बाद से अचानक तरक्की को दिखाती है। जीवन में अचानक तरक्की मिलेगी, धन, प्रतिष्ठा, मान सम्मान सभी चीजों में बढ़ोतरी दिखाई दे रही है कि बढ़ोतरी मिलेगी, निर्धनता नहीं आएगी आपके पास।
गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन ईगो प्रॉब्लम जरूर आ जाएगी, अभिमान आ जाएगा अपनी तरक्की के ऊपर, अपने मस्तिष्क शक्ति, अपनी बुद्धि चातुर्य के बल पे इससे संभल कर रहना पड़ेगा, नहीं तो यही चीज आपको नीचे ले जाएगी। ये ध्यान रखिएगा जीवन में। हाँ, क्योंकि धार्मिकता भी साथ साथ में आएगी, पता नहीं लगेगा। धार्मिक भी होंगे, धर्म और कर्म के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान और पुण्य से संबंधित चीजों में ये अच्छा दिखा रहा है। धन के लिए ये आपका अंगूठा बहुत अच्छा है और कहीं ना कहीं नौकरी भी कर रहे होंगे ना, आपका दिमाग निश्चित रूप से व्यापार की ओर भी जाएगा। ये व्यवसाय को भी दिखाता है। कहीं ना कहीं बयालीसवें के बाद व्यवसाय में विशेष सफलता को दिखा रहा है, मानी दो तरफा धन के योग बन रहे हैं। यही आपकी जो है ये रेखाएँ कह रही हैं कि जीवन में बयालीसवें के बाद दो तरफा धन के योग बन रहे हैं और वो भी चंद्र का सीधा सीधा इनमें प्रभाव पड़ रहा है। तो इसमें विशेष प्रगति जो है, अचानक लाभ तो जो है बयालीसवें से है, लेकिन अचानक जो भाग्योदय की स्थिति है वो जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से है, बहुत सुंदर रूप में। तो करियर के मामले में जहाँ पूरी रूप से स्टेबिलिटी आने वाली है पैंतालीसवें वर्ष में, अचानक तरक्की के योग हैं बयालीसवें वर्ष से, वहीं करियर और धन के मामले में अस्थायित्व की संभावना बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है और एक राजयोग आपकी हथेली में भी बन रहा है। देखिए, फिर आपके सवाल भी लेंगे। आपने कहा था आगे का करियर कैसा रहेगा, ये प्रथम सवाल था, तो इसका उत्तर हमने बता दिया है कि अचानक तरक्की के योग आपके बयालीसवें वर्ष से है। पैंतालीसवें वर्ष के बाद तो कहीं ना कहीं दो तरफा धन के योग बन रहे हैं, करियर में स्टेबिलिटी की ओर आप जा रहे हैं, तो ये आपका अब पैसा कितना आएगा। जब दो इनकम सोर्स के जीवन में योग बन रहे हैं ये, तो पैसा तो आएगा ही, अच्छा खासा आएगा। और वैसे बयालीसवें वर्ष के बाद, नहीं तो पैंतालीसवें वर्ष के बाद आपके जो किस्मत में है वो अपने घर के बहुत सुंदर योग हैं। अगर घर अपना होगा भी तो बड़े रूप में जो होता है, भौतिक सुख सुविधाओं और ऐश्वर्य से युक्त जो होता है, ऐसे घर के योग हैं। वाहन का योग है, व्यापार का योग है, ये बता रहा है। ये चीजें यहाँ पे बताती हुई दिखाई दे रही हैं।
अब आपने बच्चों का भविष्य पूछा है, कैसा रहेगा? देखो, आपकी हथेली से ये नहीं पता चलता है कि उनका करियर किस मामले में होगा, कैसा रहेगा, उनकी जीवन में जो है शादी कब होगी, शादीशुदा जिंदगी कैसी रहेगी, उनके जो है भाग में धन योग कितना है, ये उन्हीं के हथेली से पता चलेगा। आपका शुक्र पर्वत केवल यही बता रहा है कि जीवन में आपको अपने परिवार का सहयोग मिलेगा, साथ मिलेगा और सुख मिलेगा, ठीक है ना। हाँ, अभी बृहस्पति का पर्वत शनि की तरफ भाग रहा है तो परिवार को लेके चिंताएँ आपके मन में कुछ समय तक रह सकती हैं, विशेषकर दो वर्षों तक। चिंताओं में कमी आनी थोड़ी मुश्किल है, परिवार को लेके चिंताएँ बनी रहेंगी या हो सकता है कोई पारिवारिक समस्या भी आंशिक रूप से उत्पन्न हो सकती है। इस बात के और ये शुक्र ध्यान दिला रहा है। दूसरी बात है, ये साधारण भाव में बैठ गए हैं वर्तमान समय में और इस अवस्था में ये आपके अंदर साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देते हुए यहाँ पे वर्तमान में दिखाई दे रहे हैं। फिर भी हंसमुख स्वभाव आपका रहेगा, दयालुता भी रहेगी, परोपकार की भावना भी रहेगी, आर्थिक पक्ष भी आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन सोच इस प्रकार से रहेगी, झुकाव मन का इस प्रकार से रहेगा कि यश की प्राप्ति हो, कार्यों में बहुत ज़्यादा विस्तार हो, नेम फेम हो, इसकी तरफ बहुत ज़्यादा झुकाव आपका रहेगा। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा। देखिएगा, अगर करियर आपका शिक्षा के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में और वाणिज्य के क्षेत्र में या कानून के क्षेत्र में होगा तो बृहस्पति के साधारण भाव में होने से बहुत बड़ी कामयाबी या तुरंत कामयाबी जल्दी अभी मिलने की संभावना तकरीबन दो वर्षों तक ज़्यादातर नहीं है। हाँ, बृहस्पति को आप ठीक कर लेते हैं तो जहाँ परिवार की की तरफ चिंताएँ वो ख़त्म हो जाएँगी और कहीं ना कहीं जो है इन क्षेत्रों में काम कर रहे होंगे तो तरक्की की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात करें, ये पर्वत जब बैठा हो और ये पूर्ण और सुंदर अवस्था में हो तो ऐसी स्थिति में थोड़ा अनबैलेंस ये रहते हैं, तो कहीं ना कहीं किसी चीज़ को लेके व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोच रहा होता है, चिंता भी कर रहा होता है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा प्रयास करने पर भी वो चीज़ कहीं ना कहीं उलझ सी जाती है। मनी कार्यों में थोड़ा विलंब होने बैठ जाता है, थोड़ा रुकावटें आने बैठ जाती है और व्यक्ति को ऐसा लगता है कि वास्तव में यार जो ग्रोथ वास्तव में मिलनी चाहिए थी उस ग्रोथ में कहीं ना कहीं कमी रह गई है।
तो ये इस चीज को देता है। वैसे ये ग्रह बहुत अच्छा है, आगे अच्छे फल देगा। विदेश यात्रा के बारे में आपने बात की है, इसको जो है थोड़ा ध्यान से देखें, फिर अन्य चीज़ों पे जाते हैं। पहले मैं राजयोग पे चले जाता हूँ, क्योंकि आपकी हथेली में बहुत सुंदर राजयोग बन रहा है और क्या ध्यान रखना है आपने, इस पे भी चले जाता हूँ करियर और धन के मामले में। अभी तक आपने सारा कुछ समझ लिया। ये आपका जो है बुद्ध का पर्वत है, मरकरी का माउंट है, और इसकी उंगली है ये पूरी तरह से झुकी हुई है, कर्व ले रही है और सूर्य की उंगली की तरफ, ठीक है। धन कमाने की ललक ता उम्र बनी रहेगी, धन कमाने की ललक यहाँ पे बनी हुई है, ये दिखाई दे रहा है। दूसरी बात है, इसके पहले पूर्व तक, सूर्य उंगली के पहले पूर्व तक आपकी कनिष्ठा उंगली, रिंग फिंगर के पहले पूर्व तक आपकी लिटिल फिंगर पहुँच रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाती है। ऐसे जातक अगर आप प्रैक्टिकल रूप से देखेंगे तो व्यापारी वर्ग के लोग आपको दिखेंगे। ये अगर ऐसा व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो आपको चाहे प्राइवेट हो, चाहे सरकारी हो, चाहे अन्य किसी चीज में नौकरी कर रहा हो, तो ऐसा व्यक्ति उच्च पदस्थ होता है, मानी अधिकारी लेवल का व्यक्ति होता है और जीवन काल में ऐसा व्यक्ति उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ होता है जीवन में और सफलता की भी प्राप्ति करता है, सफल व्यक्ति होता है। क्यों होता है कि ऐसा जो जातक होता है या जातिकाएं होती हैं, अपने बलबूते पे कुछ करने वाले होते हैं और ये सर्वश्रेष्ठतम गुण आपके अंदर है, अपने बल पे कुछ करने वाला व्यक्तित्व आपका है, तो सफल तो होंगे, ठीक है ना, श्रेष्ठ तो होंगे और श्रेष्ठ सफलता को भी अर्जित करेंगे। यहाँ पे अगर हम दूसरी चीज देखें, धन कमाने की ललक है और ऐसा होता है बताया। अब सूर्य ग्रह द्वारा शासित उंगली देखें तो ये पूरी तरह से झुक रखी है और यहाँ पे शनि की तरफ, ठीक है ना। और जब ये पूरी तरह से शनि की तरफ झुकती है तो व्यक्ति के अंदर यश पाने की इच्छा बहुत प्रबल रूप में रहती है। आपके अंदर है, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा प्रबल रूप लेती है व्यक्ति के अंदर, और कहीं ना कहीं इच्छा रहती है कि अपनी कोई अलग पहचान हो। समाज में, संसार में तो करोड़ों अरबों लोग हैं, लेकिन अपनी कुछ ऐसी पहचान हो जो यूनिक हो।
नेम फेम हो, यश की प्राप्ति हो, समाज में मान प्रतिष्ठा हो, इस प्रकार की सोच सदैव बनी रहती है। और ये अच्छी चीज़ है, कर्म की तरफ ढल रही है तो व्यक्ति कर्म भी बहुत अच्छा करता है, क्योंकि उसको यश चाहिए समाज में, मान प्रतिष्ठा चाहिए समाज में, और कहीं ना कहीं एक यूनिक हो, अपना नाम चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है आपके इसमें। अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली आपकी बृहस्पति की उंगली से हल्की बड़ी है, वैसे बराबर है लेकिन हल्की बड़ी यहाँ पे कहीं ना कहीं देखा जाए इस प्रकार से, ये हल्की बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में निश्चित ही यश की प्राप्ति करता है। जीवन में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाला ऐसा व्यक्ति होता है और कहीं ना कहीं जो है सफल होता है। और दूसरी बात देखिएगा, जब ये उंगली इसकी पहले पूर्व तक पहुंचती हो और ये उंगली इससे बड़ी हो और इससे छोटी हो मिडिल फिंगर से, और उस समय बृहस्पति का पर्वत पुष्ट हो, इस तरह से साधारण भाव में न हो, तो व्यक्ति को राजयोग की प्राप्ति होती है। राज सुख का भोग ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में भोगता है। 99.9% मामले में ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाला होता है। एक परसेंट अगर ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य न कर पाया तो फिर ऐसा व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करता है। व्यापार के कारण पहचान ऐसे व्यक्ति की बनती है। ऐसे लोग या तो आपको सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में ज़्यादा दिखेंगे या तो व्यापार के क्षेत्र में दिखेंगे, वो भी उत्कृष्ट लेवल के व्यापार, एक पहचान बनाने वाला व्यापार। अगर ऐसा व्यक्ति प्राइवेट नौकरी करता है, राजसुख तो उसको वहां भी मिलेगा, लेकिन वो यूनिक वाली पहचान वो नहीं बना पाएगा। उस राज सुख का भोग तो करेगा लेकिन राज सुख की तरह चमक नहीं बिखेर पाएगा। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि जीवन काल में थोड़ा सा जो है जोखिम उठा लें और थोड़ा सा रिस्क लेने की क्षमता रखें, तो व्यापार में व्यक्ति को जो है उत्कृष्टता हासिल होती है, एक पहचान बनती है। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ में अगर देखें एक चीज और है, अब उस चीज की ओर भी चले जाते हैं। एक तो गुरु के ऊपर जो उंगली बन रही है ये पूरी तरह से झुकी हुई है, और कहाँ झुकी है? शनि की तरफ।
ये अत्यंत श्रेष्ठ है। गुरु के गुण भी आ रहे हैं प्राकृतिक रूप से, चाहे गुरु निम्न स्तर में हो, नीच में हो, बकरी हो, गलत फल दे रहा हो, लेकिन ये प्राकृतिक गुण उसके तो भी सदैव बने रहेंगे और अच्छे रहेंगे। ग्रहों की दशा तो बदलती है, ठीक है ना, ग्रहों की चाल भी बदलती है और उसके अनुरूप फल देते हैं, लेकिन कुछ मूल उनके गुण होते हैं वो व्यक्ति के साथ हमेशा रहते हैं। और यहाँ पे ये उंगली का झुकाव वो भी शनि की तरफ यही चीज बता रहा है। क्या बता रहा है कि धार्मिक भावनाएँ आपके अंदर बड़ी रूप में रहेगी, ईश्वर के प्रति बहुत प्रेम रहने वाला है, श्रद्धा भावना रहने वाली है और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहने वाली है और कहीं ना कहीं परोपकार की भावना आपके अंदर है और मन के सुंदर से कोने पर कहीं ना कहीं एक दयालुता की भावना बैठी हुई है दिल के किसी सुंदर कोने में। मानी क्रूरता और निष्ठुरता आपको नहीं छुएगी, चाहे कितनी कठिन परिस्थिति आपके जीवन में आ जाए। ये आपकी हथेली बता रही है गुरु के प्रभाव के कारण। शनि की उंगली कहीं ना कहीं हल्का इस तरफ देख रही है, ज्यादा नहीं हल्का। ये अच्छे है। शनि खराब है यहाँ पे, लेकिन शनि की उंगली प्राकृतिक रूप से अच्छे गुण दे रही है कि चीजों का एनालिसिस करके आने वाले समय में आप आगे बढ़ेंगे और उसका फायदा आपको जीवन में दिखेगा, प्रैक्टिकल रूप से दिखेगा, ये यहाँ पे कह रही है। दूसरी बात, अगर हम यहाँ पे देखें, सबसे छोटी उंगली झुक रही है सूर्य की उंगली की तरफ, सूर्य की उंगली झुक रही है शनि की उंगली की तरफ, शनि की उंगली झुक रही है बृहस्पति की उंगली की तरफ। मानी सभी उंगलियों का झुकाव क्या है, बृहस्पति की उंगली की तरफ है। क्या है, आपके अंदर स्वतंत्र विचारधारा है, मानी स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति हैं आप और कहीं ना कहीं लीडरशिप की क्वालिटी है आपके अंदर। ऐसा काम करना चाहते हैं कि किसी के अंडर में आप ना आए, बल्कि आपके अंडर में लोग काम करें, ठीक है ना। लीडरशिप की क्वालिटी है। बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है ना, भले ही बृहस्पति शनि से मिलन कर रहा है, दृष्टिगोचर कर रहा है, तो पारिवारिक समस्याएँ आती हैं, परिवार को लेकर चिंताएँ आती हैं। करियर का जो क्षेत्र मैंने जो गिनाया है उसमें बहुत बड़ी और जल्दी कामयाबी नहीं मिल पाती है। लेकिन क्या है कि प्राकृतिक गुण है, स्वतंत्र विचारधारा हमेशा बनी रहेगी, लीडरशिप की क्वालिटी भी रहेगी, धार्मिक भावनाएँ भी रहेंगी, ये सभी चीज़ जो मैंने गिनाए हैं वो जरूर रहेंगी। अब यहाँ पे देखेंगे आपकी हृदय की रेखा, आपकी हृदय की रेखा अगर देखें इस तरह से यूँ आती हुई दिखाई दे रही है। देखा आपने कहाँ जा रही है? ये आपकी जो है इंडेक्स फिंगर है, इसके नीचे का जो भाग है वो आचार्य बृहस्पति जी हैं। ये आपकी मिडिल फिंगर है, इसके नीचे के जो भाग है वो शनि महाराज जी हैं, भाग्यस्थान। इन दोनों के बीच में देख रही है और दोनों ग्रहों का प्रभाव इस रेखा पर पड़ रहा है। क्या बता रहा है कि आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच पहले से ही और अभी भी यही सोच बनी हुई है, निरंतर आगे बढ़ने की, निरंतर आगे बढ़ने की, बहुत आगे बढ़ने की आपकी सोच यहाँ पे है, सकारात्मक सोच कि जो चीज है उसी से संतुष्ट नहीं है, आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, आगे बढ़ने की सोच है। और गुरु का सीधा सीधा प्रभाव पड़ रहा है, वो भी देव गुरु का, बृहस्पति का प्रथम आचार्य जो हमारे हथेली में या कुंडली में बैठते हैं। ये आपकी इच्छा को एक टॉप लेवल तक पहुँचने की बना रही है। मानी इच्छा ऐसी हो रही है कि अपने क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठतम स्तर तक पहुंचा जाए। लेकिन वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते अब लग रहा है आपको कि यार पहुंचना बहुत जरूरी है और इसके लिए कुछ भी करना पड़े करेंगे, चाहे मेहनत करनी पड़े, जुगाड़ लगाना पड़े, हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े, करेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा ठहरिए, एक चीज और देखते हैं। आपकी हथेली में इस रेखा पर एक शानदार त्रिकोण बना हुआ है और बृहस्पति की तरफ देख रहा है। बृहस्पति किसका कारक है? ज्ञान का कारक है। और क्या है? गुरु है, मानी जो अंधेरे से व्यक्ति को प्रकाश की तरफ ले जाता है, जो वास्तविकता दिखाता है। और ये शनि पर्वत क्या है? रहस्यमय ग्रह है। आपका जो कर्म है उनको बांचता है, देखता रहता है और उसके अनुरूप फल देता है आपको। न्याय का देवता है और इस जीवन में आपको न्याय दिलाने का काम करता है। आप गलत करते हैं तो आपको दंड देता है और उस पर त्रिकोण हो, त्रिगुणात्मक फल देने वाला, तो इसी के अनुरूप वो फल देता है। और गुरु का प्रभाव पड़ रहा है, उसके अनुरूप फल दे रहा है। माने डेफिनेटली कहीं ना कहीं अध्यात्म के क्षेत्र में डीपली जाने की सोचेंगे वैज्ञानिक तरीके से। माने किसी ने बोल दिया कि भगवान यहाँ पे रहते हैं तो विश्वास नहीं है, रहते हैं क्या इसका बेसिक तत्व है। और दूसरी बात व्यक्ति सोचता है कि यार मेरा जो जीवन है ना वो किस उद्देश्य के लिए हुआ है, मनुष्य का जो जीवन है उसका सही अर्थ क्या है।
इस जीवन का उद्देश्य क्या है, ये धर्म कर्म, ये विज्ञान, ये होता क्या है, ये अध्यात्म क्या है, इस चीज को पाने के लिए व्यक्ति डीपली चले जाता है और अध्यात्म में घुस जाता है और रहस्यमय विद्याओं का ज्ञाता भी ऐसा व्यक्ति बन जाता है। ऐसी नॉलेज बहुत अच्छी रहती है। आत्म साक्षात्कार के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता है ऐसे लोगों को। रहस्यमय विद्याओं के धनी होते हैं, आकर्षण भी रहता है, लेकिन वैज्ञानिक तरीके से सोचते हैं। यही आपकी हथेली का ये चिन्ह यहाँ पे बताता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे अगर शानदार तरीके से देखें, एक जीवन में ये रेखा जारी है, ठीक है, इसको राहु की रेखा कहते हैं। ये जीवन के अट्ठावन से साठ के बीच में धन के मामले में बहुत बड़ी वृद्धि करवाएगी, वो चीज बता रही है। ये जीवन काल के राहु रेखा इसी पे मिल रही है शनि स्थान पे। जीवन काल के उन पचासवें वर्ष से, फोर्टी नाइन ईयर्स से कहीं ना कहीं धन में ये वृद्धि देगी। कोई ऐसा घट सकता है धन में वृद्धि होगी। अब ये एक रेखा यहाँ से जाती हुई यूँ जा रही है सूर्य पर्वत पे, और यहाँ से एक रेखा इस पे जो है एक त्रिकोण बना रही है। अड़तालीस से लेके चौवनवें वर्ष के बीच में भूमि संबंधी किसी काम में आप जो है इन्वेस्ट बहुत बड़ा करेंगे और आने वाले दस वर्षों के बाद उसका बहुत बड़े रूप में फायदा होगा। दूसरा, सूर्य से मिलन कर रहा है जीवन काल के अड़तालीस से चौवन के बीच में, इसका फायदा मिलेगा। मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, यश की प्राप्ति होगी, कहीं ना कहीं कार्यों में विस्तार मिलने बहुत ज़्यादा बैठ जाएगा और कहीं ना कहीं हो सकता है सरकार द्वारा लाभ की भी प्राप्ति हो, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है। और अचल संपत्ति का लाभ यहाँ पे दिखाई दे रहा है इस क्षेत्र में। यहाँ पे देखें, हाँ अभी अगर ध्यान से इसको देखते हैं, ये रेखाएँ बन रही हैं, यहाँ पे भी जो है त्रिकोण बन रहा है ये, और ये भी त्रिकोण बन रहे हैं, मानी चतुष्कोण बन रहे हैं। आपको कहीं ना कहीं पैंतालीसवें वर्ष में अचल संपत्ति का बहुत बड़े लाभ की ओर ये संकेत कर रहा है। लेकिन आपको एक चीज ध्यान रखना है, तरक्की तो बहुत अच्छी है, सभी चीजें बहुत सुंदर है, ठीक है ना, लेकिन देखिएगा ये जो करियर और धन की रेखा है, एक का एक आपकी मस्तिष्क रेखा पे यहाँ पे मिल रहा है, एक का एक मस्तिष्क रेखा पर मिल रहा है। मनी कहीं ना कहीं मस्तिष्क से ऐसा निर्णय ले सकते हैं।
कि अपना नुकसान या यूँ कहें विकास अवरुद्ध होगा। इस प्रकार का डिसीजन ले, ले, ले सकते हैं जल्दबाजी में या भावनाओं के बस में आकर कि अपना नुकसान या यूँ कहें कि विकास को अवरुद्ध करेंगे गलत निर्णयों के चलते। क्योंकि मस्तिष्क का कार्य क्या है? निर्णय लेना। और करियर और धन की रेखा एकाएक कहाँ पे समाहित तो हो रही है? मस्तिष्क रेखा पर, आगे नहीं बढ़ रही है। आगे तो फिर बयालीसवें वर्ष से जो मैंने बताई चीजें बहुत अच्छी हैं, लेकिन ये बहुत पावरफुल है। तो जीवन में जल्दबाजी नहीं करनी है, भावनाओं में आके या जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है, वो आपके लिए नुकसानदायक होगा। ये आपकी हथेली बता रही है। अब देखिए विदेश यात्रा, ठीक है ना। आपका जो ये वाला हिस्सा है बड़ा खूबसूरत है, इसको कहते हैं हम चंद्रमा, और यात्राएँ यहीं से देखा जाता है। धर्म का क्षेत्र भी ये है। आपका चंद्रमा बहुत अच्छा है तो संभावनाएँ बहुत सुंदर हैं। दूसरी बात है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें, एक रेखा इस तरह से जारी है और यहाँ पे भी ये हो रहा है, यहाँ पे भी देखें इस प्रकार की चीज़ें हैं। ये आपकी यात्राओं को बताता है कि विदेश यात्रा की पूर्ण योग है, लेकिन अभी थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा, आपको अपने आप मौके मिलेंगे, अपने आप रास्ता खुलेगा। और चंद्रमा बहुत सुंदर है तो मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती रहेगी, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में किसी प्रकार की कोई समस्या अगर आ भी जाती है तो भी मन मजबूत रहेगा। और चंद्रमा जिसका मजबूत होता है, पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहता है। आपके शरीर का हार्मोनल सिस्टम बढ़िया रहने वाला है। और चंद्रमा जितना अच्छा होता है, जितना ये खूबसूरत होता है, जितना ये सौंदर्य बिखेर रहा होता है, व्यक्ति क्रिएटिव उतनी, उतना ज़्यादा रहता है, क्रिएटिव रहेंगे। चंद्रमा बढ़िया हो, माँ होती है तो माँ का आशीर्वाद और माँ का सुख मिलता है व्यक्ति को। चंद्रमा जितना बेहतर होता है, जितना सुंदर होता है, सकारात्मक सोच रहती है, छल कपट से व्यक्ति दूर रहता है और महिलाओं का सहयोग भी ऐसे लोगों को मिलता है। ये आपका चंद्रमा खूबसूरत है, सुंदर है। यहाँ पे ये चीज यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब दूसरी तरफ यहाँ पे चले जाए, सभी प्रश्नों का मैंने बीच-बीच में उत्तर दे दिया है। मस्तिष्क रेखा अत्यंत सुंदर है, बौद्धिक स्तर आपका बहुत सुंदर है, एक विवेकवान व्यक्तित्व आपका है। जीवन में हर समय कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, कुछ ना कुछ योजनाएँ बनाते रहते हैं, लेकिन जल्दबाजी में निर्णय मत लेना, बहुत बड़ा नुकसान कर बैठोगे, इसका ध्यान रखना। यहाँ पे रेखा भी है। ये रेखा कुछ लोग कहते हैं कि अलग हिसाब से बताते हैं, लेकिन ये रेखा आपके पौरुषत्व को बताती है। ये रेखा आपके पराक्रम को, पराक्रम में वृद्धि करती है, ठीक है। जीवन की रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, अत्यंत सुदृढ़ है, बहुत सुंदर, निरंतर उन्नति का द्योतक है ये। इसके बारे में हमने बता दिया है। अब यहाँ पे देखेंगे अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है, ये शुक्र का पर्वत है। कला, सौंदर्य, सुंदरता, इन सब चीजों के लिए और एक सुखद जीवन के हथेली में इसका पुष्ट होना जरूरी है। आप देखिएगा आपकी हथेली में ये शुक्र का पर्वत सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। आप तेजस्वी हैं। कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति का चेहरा भी बहुत सुंदर होता है। जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो ऐसे व्यक्ति के अंदर विद्यमान होता है। हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता आपके अंदर है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, ये आपके अंदर है। आने वाले समय में परिवार का सहयोग मिलेगा, परिवार का साथ मिलेगा और सुखों का भोग करेंगे, ये बता रहा है। निम्न मंगल थोड़ा सा कंफ्यूजन, उलझन की स्थिति जरूर जन्म दे रही है। और शारीरिक विकार उत्पन्न करने बैठ जाए तो आंखों की समस्या, पेट की समस्या, ब्लड प्रेशर की समस्या, आत्मविश्वास में कमी, ये चीजें देती है। इसका ध्यान रखना है। बृहस्पति मैंने बता दिया है। शनि यहाँ पे बहुत ज्यादा बैठ गया है, यहाँ पे उठ गया है, ये वर्तमान में प्रभाव दे रहा है। आपने अंगूठी पहनी है, इसको एक्टिवेट आप रख रहे हैं कि नहीं रख रहे हैं? नहीं रख रहे हैं तो मैं आपको उपाय दूंगा, मंत्र दूंगा एक, इसको एक्टिवेट रखने के लिए रात्रि काल के समय का, तभी ये ज़्यादा फायदा होगा। अन्यथा अंगूठी केवल पहनने से बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होता। देखिएगा ये मोबाइल है जैसे हमारा, उसमें सारे फंक्शन है, सारे वो काम करता है, बड़ा फायदा देता है, लेकिन उसको हम चार्ज नहीं करेंगे तो बैटरी लो हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, तो वो काम नहीं करेगा। ऐसा ही ये अंगूठी है, सब कुछ करने की क्षमता रखती है, लेकिन उसको आप एक्टिवेट नहीं करेंगे, चार्ज नहीं करेंगे तो वो अपना फल कैसे देगी। यहाँ पे मैं आपको वो मंत्र दूंगा रात्रि के समय का, वो जरूर करेगा, इस अंगूठी को एक्टिवेट करेगा, तब इसका फायदा आपको मिलेगा, ठीक है ना। अंगूठी है, बहुत सुंदर है, बहुत लाख गुणा फल देती है ये, लेकिन इसको एक्टिवेट रखना भी बहुत जरूरी होता है। यहाँ पे बैठा हुआ है, ऐसी स्थिति में कार्यों में अड़चन आने की संभावना रहती है। ऐसी स्थिति में लोग अपना काम निकाल लेते हैं, लेकिन जब आपका काम आता है तो कहीं ना कहीं बहाने मारने शुरू हो जाते हैं, इस्तेमाल करते हैं व्यक्ति को, धोखा देते हैं व्यक्ति को, ये इसकी संभावना बढ़ जाती है। ये इस प्रकार से उठ जाता है, अनबैलेंस हो जाता है। तो जीवन में बे बिना वजह की चिंताएं व्यक्ति करने लग बैठ करने लग जाता है, ठीक है ना, या कोई ऐसी वजहें पैदा होने बैठ जाती है जिसके कारण जो है चिंता का भाव रहे। तो थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिएगा। सूर्य आपका अच्छा है लेकिन यहाँ पे बैठ गया है, तो वर्तमान समय में जितना आप मेहनत कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, उसके हिसाब से पूरा श्रेय और क्रेडिट जो मिलना चाहिए था उस रूप में नहीं दिखाई दे रहा है। जो प्रयास आप कर रहे हैं, प्रयास बहुत अच्छे कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वहां तक भी पहुंच रहे हैं, लेकिन वहीं तक रह रहे हैं, आगे नहीं बढ़ रहे हैं। जो क्वालिटी और जो योग्यता आपके अंदर है उस तरह से चीज़ें निखरने में थोड़ी सी विलंब हो रहा है। ऐसे में व्यक्ति नौकरी करता तो है, ठीक भी चलती है, लेकिन वास्तविक ग्रोथ जो मिलनी चाहिए थी उसमें थोड़ा सा जो है विलंब हो जाता है। ऐसे में व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है तो जो विस्तार, जो फैलाव मिलना चाहिए था उसमें हल्की कमी रहती है। जीवन में सहजता से, सरलता से चीज़ें नहीं मिल पाती हैं। तो इसके लिए सूर्य क्रिया बहुत जरूरी होती है। बुध में शानदार रेखाएं हैं, अत्यंत सुंदर। ता उम्र जीवन पर्यंत अपने हाथ का पैसा व्यक्ति के पास रहता है और एक से ज्यादा भाषाओं का भी व्यक्ति ज्ञाता होता है और व्यापार के गुण व्यक्ति के अंदर बहुत अच्छे होते हैं और हर परिस्थिति को समझने वाला व्यक्ति होता है। जीवन काल में योजना बनाकर चलने वाला व्यक्ति होता है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर ऐसे लोग होते हैं। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है आप इस चीज को जानते हैं। अब देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा रहेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।